कोरोना संकट के बीच अमेरिका में अश्वेत लोगों की मौत के विरोध में कई शहरों में प्रदर्शन हो रहा है। कई शहरों में ये प्रदर्शन दंगों में बदल गया है। न्यूज एजेंसी एपी के मुताबिक वॉशिंगटन में व्हाइट हाउस के बाहर सैकड़ों लोग प्रदर्शन करने लगे तो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को एक बंकर में जाना पड़ा। हालांकि अधिकारियों ने बाद में बताया कि राष्ट्रपति की सुरक्षा को कोई खतरा नहीं था। Guardian ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि ट्रंप को भागकर बंकर में शरण लेनी पड़ी। वहीं सोशल मीडिया पर भी कई एक्टिविस्ट ने भी ट्रंप के बंकर में भागने और छिपने की बात कही है। बताया जा रहा है कि शुक्रवार को सीक्रेट सर्विस एजेंट की सलाह पर ट्रंप करीब एक घंटा बंकर में रहे। गौरतलब है कि सोमवार को पुलिस कस्टडी में एक अश्वेत नागरिक George Floyd की मौत हो गई थी। उस व्यक्ति को न्याय दिलाने के लिए ये प्रदर्शन किया जा रहा है। कई जगह ये प्रदर्शन दंगे में बदल गया है। लोगों ने पुलिस की गाड़ियों, इमारतों में आग लगा दी और दुकानों के सामान लूट लिए। नैशविले में कोर्ट की ऐतिहासिक बिल्डिंग को आग के हवाले कर दिया गया। व्हाइट हाउस में इमरजेंसी के वक्त के लिए खास सुरक्षा के लिए बंकर का निर्माण किया गया है। अब प्रदर्शन की वजह से ट्रंप के बंकर में जाने को विरोधी हथियार के तौर पर भी इस्तेमाल करने लगे हैं। खबरों के मुताबिक राष्ट्रपति भवन के अंदर तनाव का माहौल हो गया था। प्रदर्शनकारी गेट तक आ गए थे और ईंट और बोतलें फेंकने लगे थे। शनिवार रात की घटना के बाद रविवार रात को भी प्रदर्शनकारी व्हाइट हाउस के पास पहुंच गए। ऐसे में सुरक्षा को देखते हुए सीक्रेट सर्विस एजेंट अचानक ट्रंप को बंकर में लेकर गए। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.